आप देख रहे हैं JK news today, मैं आपके साथ हिमानी कंधारी। आज हम आए हैं अभिनव थिएटर में, यहाँ पर तवी साहित्य लोक उत्सव चल रहा है। उनतीस मार्च से लेकर इकतीस मार्च तक ये चलेगा। चलिए आपको यहाँ की कुछ झलकियाँ दिखाते हैं। अभी हम लोग बैठे हैं मासू गांव की कुछ औरतों के साथ जो यहाँ पे अपने गांव का रिच कल्चर रिप्रेजेंट कर रही हैं। चलिए इनसे बातचीत करते हैं। आपका नाम?
बिंद्रवती देवी जी।
तो आप यहाँ पे क्या बना रहे हैं?
हम बना रहे हैं टिचड़ले कहते हैं, अपना पहाड़ी जो भाषा है टिचड़ले बोलते हैं, आप तो ऐसे जूते बोलते हैं। हाँ, तो हम इसको दिखाने के लिए आए हैं कि कैसी बनती, इससे क्या होता, क्या सुख मिलता है। हार्ट का प्रॉब्लम है जो वो नहीं होती है इससे। इसको लगाएंगे पैर को, ये सॉक्स नहीं पहनना चाहिए, ऐसे लगाने चाहिए, फिर हार्ट प्रॉब्लम नहीं होगी।
तो आप हमें थोड़ा दिखाएंगे हमारे दर्शकों को?
हाँ, क्यों नहीं।
तो ये इस तरह से बनता है और आप देख सकते हैं कितनी मेहनत लग रही है।
हाँ, ये यही
यहाँ पे ये बना के दिखा रहे हैं कि किस तरह से ये बनाते हैं। तो इसका क्या प्रोसेस रहता है, किस तरह से ये बनती है?
बस अब ये रस्सी बनाई, ये एक घास की बनती है, वो दूसरी घास की बनती है। जो ये रस्सी इधर है, ये ये उस घास की बनती है, ये दूसरा घास है जो आप कोदरा बोलते हैं, आपको शायद नहीं है मालूम। तो वो रोटी लाल जैसी होती है, उसका घास होता है वो। ये होता है चावल की घास, ये जो इधर है यही घास है।
अच्छा ठीक
ये ये जूता इसकी बड़ी रस्सी बनती है और फिर ये सिलाई करने के लिए छोटा जो ये कोदरे का घास है इसका रस्सी बना के फिर इसको सिलाई करते हैं।
तो यहाँ तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पे एक ये आंटी हमारे साथ बैठे हैं जो ये भी कुछ बना रहे हैं। ये क्या चीज़ है?
ये है, हम इसको बोलते हैं जो भीड़ू हमारे होते हैं ना उधर, भीड़ू तो आपने भी देखे होंगे।
हाँ जी।
हाँ, उसको ऊन है, उसको हम कैंची से काटते हैं, काट कर ये ऊन निकालते हैं। इसको फिर हम बोलते हैं धुनड़ी से फंटे हैं, फिर फाड़ के फिर ये बनाते, इससे काटते हैं। फिर ये दो धागे इकट्ठे करके हम बनाते हैं, इसके कंबल भी बनाते हैं और जो जेंट्स पहनते हैं कुर्ता पजामा जैसा, हम बोलते कमरी सुतर उसको बोलते हैं। अभी इधर गए उन्होंने पहन के रखे हैं, वो वो इसी चीज़ की बनती है। तो इसमें भी बहुत सारा फ़ायदा है, खारिश नहीं होती जो इनको पहनेंगे, जो कंबल पहनते हैं ओढ़ते हैं, खारिश नहीं होती। बाकी बहुत सारी चीज़ें इसमें बड़ा बेनिफिट है, बीमारी कुछ नहीं होती है। हाँ,
तो अगर इसमें डिज़ाइन चाहिए हो लोगों को,
डिज़ाइन बहुत सारा मिलता है। इसको कलर चढ़ाते हैं अलग अलग से, जैसे इसको कलर चढ़ाया है, ये भी इसी ऊन का जो धागा है इसी को कलर चढ़ाया है, ये भी ऊन के धागे हैं।
तो आप हमारे Jammu की जनता को क्या बोलना चाहेंगे कि आइए और ये लीजिए?
हाँ, जो अगर लेना चाहेंगे तो हम बनाएंगे यहाँ तो ले सकते हैं, है ना, और क्या।
इस समय हम Indira Gandhi National Centre for the Arts के स्टॉल पे खड़े हैं और हमारे साथ यहाँ पे एक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं इनके। चलिए इनसे बातचीत करते हैं। आपका नाम?
वसुधा।
इस तरह के जो स्टॉल्स लगते हैं Jammu में या इस तरह का जो आज साहित्य उत्सव हो रहा है, ये पहले आपने कभी अटेंड करा है?
अ, वैसे साहित्य उत्सव तो हमने कई बार अटेंड किया है, लेकिन Jammu में ये हमारा मतलब जितना हम जानते हैं ये हमारी हम पहली बार स्टॉल लगा रहे हैं। और इसका एक बहुत बड़ा कारण ये है कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र का जो रीजनल सेंटर है Jammu and Kashmir में, उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है इस पूरे उत्सव को खड़े करने में। इस उत्सव की परियोजना में उनका एक बहुत बड़ा हाथ रहा है। तो हम नई दिल्ली से आए हैं और कुछ ही घंटे हुए हैं हमारे आए हुए, लेकिन ऑलरेडी हमने कुछ किताबें बेच डाली हैं और इससे हमें हमें एक बहुत अच्छा आइडिया मिल रहा है कि Jammu की जो आम जनता है उनकी उनका संस्कृति के प्रति जो उनके ख्याल है और बुक्स को लेकर जो उनके ख्याल है, उनकी जो उनका जो आकर्षण है इन चीज़ों को लेकर, ये एक सच में एक बहुत मतलब आज के ज़माने में जहाँ सोशल मीडिया इतना हावी करता है हमारी ज़िंदगी को, ये एक सच में एक आश्चर्य वाली बात है जो बहुत खुश करता है आपको।
अगर बात की जाए डिजिटलाइजेशन की, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की, सोशल मीडिया की, तो आजकल की जो नई जनरेशन है वो उसकी तरफ ज़्यादा आकर्षित होती है, ना कि बुक्स के। तो इसमें आपका क्या कहना है?
मैं बिल्कुल अग्री करती हूँ आपके बात से और uh, मुझे लगता है कि ये जो आपने पॉइंट आउट किया, इसी वजह से इस तरह के महोत्सवों का होना, ऐसे साहित्य उत्सवों का ऑर्गन को ऑर्गेनाइज़ करना ज़रूरी है, क्योंकि ऐसी जगहों पे जब हम आते हैं, हम अपने किताबों का प्रचार करते हैं, हम छूट देकर किताबों को बेचते हैं, तभी एक तरीके से हम इस चीज़ को भी हम बढ़ावा दे रहे हैं कि आप आइए, आप फिज़िकली किताबों को पढ़िए और फिज़िकली छोड़िए, आप किताबों को पढ़िए। ये एक बहुत बड़ी बात है जिस कारण से मुझे लगता है ऐसे उत्सवों का होना बहुत ज़रूरी है।
तो आप Jammu की जनता को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
सबसे पहले तो मैं Jammu की जनता को शुक्रिया अदा करना चाहूँगी अपना कि वो आए हमारे स्टॉल पर, और मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप प्लीज़ आइए, हमारे पास बहुत सारी किताबें हैं कला और संस्कृति को लेकर, अंग्रेज़ी में है, हिंदी में है, रीजनल लैंग्वेजेस में भी है। तो मैं तो चाहूँगी कि वो हमारे स्टॉल पर आएँ, वो आकर हम हमसे बात करें, हम उन्हें हमारी किताबें दिखाएँ और ऑफ कोर्स हम चाहेंगे कि वो हमारी किताबें पढ़ें भी।
इस समय हमारे साथ ऑथर एंड राइटर इस बुक के हैं, जो बुक है transforming Jammu and Kashmir governance development and media, Vineet Utpal ji. Welcome sir.
Thank you.
Sir, इस बुक को लिखने की क्या इंस्पिरेशन थी आपकी और क्या मोटिवेशन रही है?
ये जो बुक है ये केवल ये है कि तीन सौ सत्तर के ख़त्म होने के बाद Jammu और Kashmir पूरे राज्य में केवल दिखने वाली चीज़ नहीं, जो ज़मीनी धरातल पे बदलाव हो रहा है, आम पब्लिक की जिस किस तरह से ज़िंदगी बदल रही है, उसको लेकर यहाँ की जो लोकल मीडिया है वो किस तरह से कवर कर रही है, वो किस तरह से इसकी नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया कवर कर रही है, उसको लेकर है। अलग अलग विषयों को लेकर इस किताब को दस अध्यायों में बांटा गया है, जिसमें ये है कि कैसे यहाँ गवर्नेंस काम कर रहा है, कैसे यहाँ पे इकोसिस्टम आ रहा है, कैसे डिजिटल मीडिया काम, डिजिटल Jammu and Kashmir पूरा बदल रहा है, कैसे जो है यहाँ की फिल्म को लेकर, शूटिंग को लेकर जो नियम बने हैं वो कैसे हैं, इसको लेकर है।
सर, आपकी क्या ऑब्जर्वेशन रही है जब आपने ये बुक रिलीज़ की थी तब से और अब में क्या डिफरेंस देखने को मिला है आपको Jammu Kashmir के मीडिया कवरेज में?
जब मैं शुरुआत में देख रहा था Jammu Kashmir को लेकर, तो यहाँ की जो ज़मीनी यथार्थ को लेकर कोई भी मीडिया हाउसेस या कोई ऐसी किताब नहीं मुझे दिखी जो बताए कि यहाँ पे किस तरह के बदलाव हो रहे हैं या नहीं बदलाव हुए हैं, पिछले सत्तर साल में क्या हो रहे हैं। जैसे आपने देखा होगा कि पार्लियामेंट में जब बहस हो रही थी थ्री सेवेंटी क्यों होना चाहिए, इसको लेकर किसी ने बात नहीं की। तो उसी तरह यहाँ देख रहा था कि यहाँ जो बदलाव हो रहे हैं वो किस तरह के हो रहे हैं, चाहे टूरिज्म को लेकर हो, चाहे रूरल डेवलपमेंट को लेकर हो, पंचायती राज सिस्टम को लेकर हो, कोई बात नहीं कर रहा था। तो ऐसे में मुझे एक आया कि क्या यहाँ की मीडिया कवर कर रही है कि नहीं, लोकल मीडिया। तो मैंने पाया कि जो पंचायती राज सिस्टम है, जो यहाँ के इंटरप्रेन्योरशिप है वो किस तरह से बढ़ रहा है, यहाँ लोकल टूरिज्म कैसे बढ़ रहा है, तो उसमें मैंने देखा कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ कवरेज हो रहा है जो लेकिन दिल्ली में बैठकर नहीं मिलता है, राष्ट्रीय National न्यूज़पेपर या इंटरनेशनल न्यूज़पेपर उसको नहीं दिखाता। एक चीज़ मैंने जो पाया जो इंटरेस्टिंग है कि Jammu Kashmir एक प्रोडक्ट की तरह है, जहाँ पे लगता है कि यदि इसको टेररिज्म दिखाएं, यदि इसको हम दिखाएं कि आतंक से ग्रस्त है, तो इसमें बहुत सारा मार्केट है। लेकिन ये एक ऐसा भारत का एक स्वर्ग कहा जाता है, लेकिन उसको लेकर ज़्यादा नहीं है। बस अमरनाथ यात्रा या वैष्णो देवी को लेकर, इसके अलावा बात नहीं होती। जबकि यहाँ ऐसे तीर्थ स्थल हैं जो दो सौ तीन सौ साल पुराने हैं और जहाँ पे जाना जाते हैं लोग, लेकिन कोई इस पर चर्चा नहीं होती थी।
हमारे दर्शकों को अगर ये आपकी बुक पढ़नी हो तो ये कहाँ पे अवेलेबल है, कहाँ से वो लोग?
ये ये किताब तवी जो फेस्टिवल हो रहा है साहित्य उत्सव में, वहाँ पे आई जी एन सी की स्टॉल पे भी है। इसके अलावा अमेजॉन पे भी आप मेरा नाम ढूंढ के या ट्रांसफॉर्मिंग Jammu and Kashmir ढूंढ के आपको मिल जाएगी।
तो इस समय हमारे साथ हैं डॉक्टर राव्या गुप्ता, जिन्होंने इस बुक जिन्होंने इस बुक का रिव्यू किया है और वही आज के इस सेशन के मॉडरेटर भी हैं। चलिए उनसे बात करते हैं। Welcome ma'am.
Thank you.
Ma'am, आपने जिस तरह से ये रिव्यू किया उसके बारे में आप बताएं।
Yeah, thank you so much. Uh, I would like to sh- first show the cover of the book to the audiences. Um, Transforming J and K Governance, De- uh, Development and Media by Doctor Vineet Utpal. This book, I think, uh, you know, is a wonderful reference book also for the scholars. And, uh, not many books are there which ha- which can be, you know, referred by scholars. Although we keep talking about ye nahi hua, wo nahi hua, बहुत सारी प्रॉब्लम्स के बारे में हम अ, अक्सर जिक्र करते हैं, बट इतना जो काम हो रखा है या फिर जिस, you know जिस विजन को फॉलो करके आगे के लिए जो काम हो सकता है उसके बारे में कोई बात नहीं करता और ना ही कहीं पे डॉक्यूमेंटेड था। So I think this was the pioneer in the sense कि uh, जिसने कभी सोचा नहीं कि हम why not we talk about the things and the initiatives that have been taken and that can you know tell people about the way forward.
Right? So those have been documented here, and I would really recommend this book to all the people who want to map the things or who want to, uh, you know, uh, see the pattern of transformation, how, uh, post-abrogation, how things have transformed. This is one source material where you can see how, uh, media has been reporting, whether, first of all, whether they have been reporting or not, right? Uh, and if they are reporting, in what context are they reporting? Uh, and are they giving with reference, indexing, and in detail, in depth, you know, uh, not at the surface level.
With reference, with reference, with indexing also.
Things have been covered here in a very depth, not at the surface level. So, uh, so this is one piece of book which can be referred, uh, you know, for, uh, uh, future documentation as well. Uh, as, as, as a scholar, our work is to start the chain, and research means is to go back and go forward, right? So in that, I think this book, uh, back and forth ka role play karne ke liye, this book will play a crucial role, I think. So I suggest, uh, all of those who want to actually see ki hua kya, you know, people are talking at the, in their, um, in their drawing rooms ki abrogation ke baad aage kya hua, kya hua, right? So they can find aage kya hua hai, way forward is there, and, uh, they have to just, uh, follow it, and, um, way forward will open.
तो ये थी पहले दिन की कुछ झलकियाँ जिसमें हमने आपको कल्चर, साहित्य, इन सब चीज़ों से रूबरू करवाया। इसी तरह की और अपडेट्स देखने के लिए बने रहिए JK news today के साथ। कैमरा पर्सन हमारा रैना के साथ मैं हिमानी कंधारी।